हाई, विंट्स मैथ, इट मस्ट भी मैस भी अमिये, विलकम अगी इन टु दे वल्ड उफ मैस भी अमिये, तो आपके सामने एक कोशन दीख रहा है, यह सबसे इंपॉर्टन कोशन है, और सबसे टफिस कोशन माना जाता है, जो सारे एक्जाम्स में दीखाया चाहिए, वो SSC ज डिखता है, तो मैं आपको पहरे बताता हूँ कुछ बाते, तो इस कोशन को सॉल्ड करने के लिए, जिसमें आपका लिखा हुआ है क्या है, आपका लिखा हुआ है, 7, then, 2, then, लिखा हुआ है, 7, then, 2, then, 2 लिखा होगा, and साथ कुछ आगे जाएगा, तो इसका होता है, डिर् प्लेस नहां किया माइनेस यहां क्या है प्लेस यहां किया है मायनिश और यहीं हमारा क्यारा कॉश्चन है तो इसक्षा少 Bdest लिए-प्सव कें नोट कीजिए ऑन-सौलोत कीजिए अभर जैदावा लिए पटेस्पिश्म और जाते हैं तो फोर्णम का स District B2, A7, B2, यही लिखा हुआ है, अगर मैं इसको X मानू, तो X का जो value होता है, according to question वो होता है, 4A, आपके shortcut से, minus 3BA square, plus 2, divide by 2, यही होता है, अगर मैं 7 put कर दूँ, तो यह हो जागा मैं कितना 28, and अगर 3BA square मैं 2 put कर दूँ, तो minus 12, root, का मतलब हो जागा 16, का मतलब यह outcome क्या है, और B का value 2 था, 4 plus 2, 6, divide by 2, 3, is the answer of this question, तो जो आपका output दिखता था, उसको note कर लिजे, बहुत simple है, बट, अब यह देखना है कि क्या हम हमेशा output के भरों से बैठें, नहीं, हमेशा output के भरों से नहीं बैठना चाहते है, तो I hope यहाँ तक clear है, direct output से value put करके हम लोग question solve कर सकते है अब देखना previous questions में, इसे बहुत सारे question दिखें, आप इसो solve करना, दो type का output देखता है, एक plus, minus, plus, minus, एक plus, plus, और पाकिस्ट में भी मैंने बहुत सारे videos बनाए हुए हैं कि इसे कैसे solve करते हैं, कैसे नहीं करते हैं, तो अब अगर मैं इसको concept से solve करूं, तो देखिए इसमें दूसरीज चल रहा है, एक सरीज प्लस का है, और एक सरीज माइनस का है, तो हमें दो type से equation करना होगा, मैं complete को मान रहा हूँ, x, complete x का क्या मतलब है, complete x जो है, root 7 से start हो रहा है, उसके बाद कुछ और है, अब देखिए, जो root 7 माइनस से start हो रहा है, यहाँ plus है, इसको y मानते ह है, तो मैंने y को क्या माना, मैंने y को माना है, root 7 माइनस 2 का terms, अब देखिए, मैंने इसको माना है, तो मैं यह हो सकता हूँ, इसके बाद को मैंने y माना, तो x का जो actual value है, वो है, root 7 plus 2y, x का actual value यही है, क्योंकि मैंने इसको y माना है, अब y को देखिए, y में आपने क्या लि तो यह आपका x है, आप इस टाइप से अपने terms को लिख सकते हैं, जो आपका converging series होता है, हम उसे replace करते हैं, और replacement इसमें आपका double replacement चलता है, बिकार 2 series चल रहा है, अब इससे equation 1 बोल दीजिए, इससे square करते हैं, अगर आप 1 square को काम करोगे, तो x square plus 7 plus 2y होगा, अगर इसको 2 बो y square, सही है, यह cancel out हो जाएगा, यहाँ अगर हम 2 common लें, तो दिख जाएगा x plus y, इसको अप लिख सकते हो, x minus y into x plus y, यह बता है, 2 into x plus y, यह दोनों मेरा cut गया, मैं बोच सकता हूँ, x minus y का value क्या है, 2, और हम भी निकालना क्या है, x, तो y को लिखते है, y is equal to x minus 2, यह मेरा एक outcome आ गया, इसको यहाँ put कर देता है, ठीक है, हमने values लिया, outcome निकाला, put किया, तो यहाँ हो गया, x square is equal to 7 plus 2 into x minus 2, जो हमाँ दिखेगा, x square is equal to 7 plus 2x minus 4, जो कि दिखेगा, 7 minus 4 is 3 plus 2x, इसे उठा के इधर लियाओ, यह हो जागा, x square minus 2x minus 3, बराबर 0, ब्रेक करो, x minus 3, x plus 1, बराबर 0, तो x का value चाहे तो 3 होगा, और minus 1 होगा, certs है, certs है, तो हमें से positive होगा, यह answer होगा, तो यह converging series को solve करने का basic method है, आप 2 series मानते हो, because double series चड़ रहा है, उसको square करते हो, solve करते हो, answer रहता है, तो मुझको लगता है कि आपको एक नई चीज सीखने का मौका मिला होगा, यह आपको पहले से पता होगा, तो अपने recall किया होगा, बट मैं अभी भी बोलता हूँ, कि उस output को आप याद रख लिजिए, बहुत बार question आता है, और इसके दो output होता है, दूशा output आप देखने के लिए forum पे जाईए, हम लोग आपके quick revision के लिए, तो यह अभी जो time है, वो quick revision के लिए, एक पूरा forum और block create कर रहे है, वहाँ पे आप जाओ, हर एक दिन आपको question के साथ मिलता रहूंगा daily, आप उसको देखते रहिए, सीखते रहिए, अपना best दिजिए, और exam को crack किजिए, God bless you, happy learning and bye bye.